और अब हम बात करते हैं अपनी कंपनी एनसीसी लिमिटेड। पहले इस कंपनी का नाम था नागार्जुना कंस्ट्रक्शन कंपनी और बाद में कंपनी का नाम चेंज करके एनसीसी लिमिटेड कर दिया है। कंपनी सभी टाइप के कंस्ट्रक्शन काम करती है। बात करें तो बिल्डिंग्स बनाने कंपनी काम करती है, उसमें हॉस्पिटल्स हैं, एयरपोर्ट्स, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, इस तरह की चीज़ें हो गई। ट्रांसपोर्टेशन में कंपनी रोड्स वगैरह, मेट्रो, टनल्स, इस तरह की चीज़ें बनाने का काम करती है। वाटर और एनवायरनमेंट के लिए वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट्स हो गए, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है, इस तरह की चीज़ें कंपनी बनाती है। इलेक्ट्रिसिटी के लिए ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो भी कंपनी बनाती है, उसमें सब स्टेशन हैं, सिस्टम इंप्रूवमेंट प्रोजेक्ट हैं, स्मार्ट मीटर्स कंपनी बनाती है। फिर बात करें इरिगेशन में तो उसमें डैम है, रिजर्वर्स कंपनी बनाती है, कनाल्स हैं, टनल्स, ये सब चीज़ें बनाती है। कंपनी माइनिंग का काम भी करती है, उसके लिए कंपनी अलग से सब्सिडी कंपनी है, उसमें कंपनी ओवरबर्डन रिमूवल करती है, कोल का एक्सकेवेशन और ट्रांसपोर्टेशन का कंपनी काम करती है, माइनिंग डेवलपमेंट और ऑपरेशंस का कंपनी काम करती है और रेलवेज़ के लिए भी कंपनी काम करती है। उसमें सिविल ईपीसी है, ट्रैक लेइंग है, signalling, telecommunication, high speed rail, इस तरह के सारे प्रोजेक्ट कंपनी काम करती है। आ, फिर बात करें कंपनी के कौन कौन से क्लाइंट, तो कंपनी बहुत सारे बात करें तो सरकारी कंपनी के साथ काम करती है। जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कंपनी जो सरकार ने प्रोजेक्ट अपने बनाए हैं उसमें कंपनी बिडिंग के थ्रू प्रोजेक्ट लेती है और उनके साथ काम करती है। उसमें बहुत सारे कंपनी उसमें अच्छे अच्छे ऑर्गेनाइजेशन के लिए कंपनी प्रोजेक्ट पूरे करके दिए। उसमें महाराष्ट्र मेट्रो है जो पुणे मेट्रो हो गई, एनबीसीसी है, रेल विकास निगम है, पावर ग्रिड है, national highway authority of India है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, अडानी है, सीपीडब्ल्यूडी और बहुत सारी कंपनियां हैं जिनके लिए कंपनी ने प्रोजेक्ट पूरे करके दिए हैं। फिर बात करें कंपनी के इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स की जो कंपनी बना के दी मेजर मेजर, तो उसमें एक तो एम्स गुवाहाटी है, वो कंपनी ने इसने बनाया है। उसके अलावा अगरतला का जो एयरपोर्ट है त्रिपुरा में, वो इसी कंपनी ने कंस्ट्रक्शन करके दिया है। बेंगलुरु मेट्रो का जो प्रोजेक्ट है वो भी ये कंपनी बना रही है। उसके अलावा दिल्ली के अंदर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर इसी कंपनी ने बनाया है, एम्स भटिंडा वो भी इसी कंपनी ने बनाया है। तो काफ़ी सारे अच्छे अच्छे बढ़िया प्रोजेक्ट कंपनी डिलीवर कर चुकी है और बहुत सारे प्रोजेक्ट कंपनी के अंडर कंस्ट्रक्शन है और काफ़ी तेज़ी से कंपनी काम करती है, अच्छी डिलीवरी कंपनी प्रोवाइड करती है। फिर बात करें कंपनी की दो इंपॉर्टेंट सब्सिडी कंपनीज की, तो पहला है पचवारा कोल माइनिंग। यहाँ बात करें तो ये कंपनी 2018 से काम कर रही है और 51% की इसमें ओनरशिप है एनसीसी लिमिटेड की। और कंपनी के पास में 30 साल का प्रोजेक्ट है माइनिंग का, तो कंपनी वहाँ से कोल निकालती है और आगे जो, जो इनका क्लाइंट है West Bengal power development corporation, उसके लिए कंपनी काम करती है। तो 30 साल का प्रोजेक्ट कंपनी के पास में, तो अगले 30 साल तक का रेवेन्यू कंपनी का बिल्कुल फिक्स है, प्रॉफिट वगैरह सब आराम से आना है। उसके बाद बात करें कंपनी की दूसरी सब्सिडी कंपनी की एनसीसी अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर। ये कंपनी भी काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स जो है वो डिलीवर कर चुकी है। इसकी जो अभी प्रेजेंस है वो बेंगलुरु, हैदराबाद, चेन्नई, कोच्चि इस जगह पर है। और कंपनी जो ऑलरेडी प्रोजेक्ट डिलीवर कर चुकी है उनके नाम है एनसीसी गार्डनिया हैदराबाद में, एनसीसी अर्बन वन ये भी हैदराबाद का प्रोजेक्ट है, ग्रीन प्रोविंस ये बेंगलुरु में है और माई फेयर ये भी बेंगलुरु में। तो ये प्रोजेक्ट ऑलरेडी कंपनी डिलीवर कर चुकी है और 5 मिलियन स्क्वायर फुट का जो काम है वो भी पाइपलाइन में है और 4 मिलियन का जो स्क्वायर फीट का एरिया है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो काफ़ी अच्छे और बड़े बड़े प्रोजेक्ट कंपनी बना रही है, काफ़ी अच्छा प्रोफाइल कंपनी का लग रहा है। फिर बात करें कंपनी की ऑर्डर बुक की, तो फाइनेंशियल ईयर जो अभी ये दो हज़ार पच्चीस पच्चीस का चल रहा है, इसके क्वार्टर वन के हिसाब से देखें तो फिफ्टी टू थाउजेंड और सिक्स हंड्रेड करोड़ की बहुत ही बढ़िया कंपनी उसमें ऑर्डर बुक है, जिसने अब इसको काम डिलीवर के देना है। तो अगले चार पाँच साल के तो बिल्कुल रेवेन्यू फिक्स है, प्रॉफिट वगैरह सब अच्छे कॉन्ट्रैक्ट कंपनी लिए हुए हैं। और लगभग चार सौ आठ करोड़ के जो ऑर्डर हैं वो नए कंपनी को अभी क्वार्टर वन में मिले हैं। तो कंपनी काफ़ी अच्छा बिजनेस कर रही है, पहले से काफ़ी अच्छे ऑर्डर हैं और नए नए ऑर्डर भी कंपनी को मिल रहे हैं। फिर बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की कि किन किन लोगों ने अपना पैसा इस कंपनी इन्वेस्ट किया हुआ है, तो प्रोमोटर्स के पास में कंपनी के ट्वेंटी टू परसेंट share हैं, एफ आई के पास में ट्वेंटी वन परसेंट share है, डी आई के पास में ट्वेल्व परसेंट share है और पब्लिक और दूसरे लोगों ने फोर्टी फाइव परसेंट का स्टेक इस कंपनी ने लिया हुआ है। तो सभी लोगों ने भर भर के अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है। प्रमोटर्स ने तो ठीक है अपने थोड़ा बहुत पैसा निकाल लिया, लेकिन एफ आईज ने, डी आईज ने टोटल देखें तो thirty three percent F I D S का investment है और फोर्टी फाइव परसेंट का इसमें पब्लिक का पैसा लगा हुआ है। तो काफ़ी अच्छा प्रोफाइल है। इसमें बात की थी एम्स कंपनी ने बनाया है, गुवाहाटी के एयरपोर्ट कंपनी ने बनाया है और बहुत सारे प्रोजेक्ट कंपनी डिलीवर कर चुकी है। तो अच्छे कंपनी बनाती है प्रोजेक्ट, अच्छी क्वालिटी है, सब चीज़ें टाइमली डिलीवरी करती होगी, इसीलिए कंपनी में इतने अच्छे अच्छे प्रोडक्ट मिल रहे हैं। और फिफ्टी टू थाउजेंड करोड़ की ऑलरेडी, अ, जो पेंडिंग ऑर्डर है कंपनी के पास में है, तो आने वाला फ्यूचर भी कंपनी ठीक दिखाई दे रहा है और काफ़ी अच्छा कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड भी है। तो अच्छा प्रोफाइल कंपनी होल्ड करती है। बात करें।